नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे आपको HSBC india का मोबाइल बैंकिंग ऐप कैसे यूज़ करना है, कैसे आपको उसमें रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में सर्च कर लेना है HSBC india। तो इस ऐप को आपने इंस्टॉल कर लेना है, ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं इसको अभी ओपन करूँगा। नेक्स्ट आपके सामने टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएंगी, आपने इन टर्म्स एंड कंडीशंस को रीड कर लेना है। उसके बाद पूरा स्क्रॉल डाउन करेंगे आप, इस तरह से आपने पूरे पढ़ लेना है टर्म्स एंड कंडीशंस। उसके बाद I agree to the terms and condition इसमें चेक करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। Do you have your HSBC online banking log on ID and password, आपने यहाँ पे नो करना है। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे रजिस्टर फॉर ऑनलाइन बैंकिंग, यहाँ पे नीचे आपने चेक कर लेना है। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। नेक्स्ट है verify it's you, please choose how would you like to verify you. तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपके सामने आ रहे हैं, PAN card and phone banking number. आप मोबाइल नंबर से भी वेरीफाई करा सकते हैं और पैन कार्ड से भी। तो यहाँ पे मैं पैन कार्ड सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो मैं पैन कार्ड पे क्लिक करूँगा। उसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन है, कंटिन्यू के बटन पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इंटर योर ईमेल एड्रेस, यहाँ पे आपने ईमेल एड्रेस इंटर करना है जो आपके HSBC bank में लिंक है। उसके बाद आपने नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपने अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आपके बैंक से लिंक है। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। यहाँ पे आप देखेंगे one time activation code from HSBC online banking registration is, यहाँ पे आपको आपका कोड मिल गया है, वो कोड आपने वहाँ पे डालना है। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। नेक्स्ट है चूज अ सिक्योरिटी क्वेश्चन। तो आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे सिक्योरिटी क्वेश्चन है, जैसे what is your favourite book, what is your favourite movie, what is your favourite music, जैसे who is the person you most admire. तो बहुत सारे क्वेश्चन आप कोई भी इसमें से एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ what is your favourite book, तो आपने इसमें क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट है answer security question, what is your favourite book, तो आपने फेवरेट बुक का नाम यहाँ पे डालना है। उसके बाद री आंसर, आंसर को री इंटर करना है। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके नेम एंटर करने का ऑप्शन आएगा, उसमें आपने अपना नेम एंटर कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने सिक्स डिजिट का पिन क्रिएट करना है। नंबर्स आपके सेम नहीं होने चाहिए, जैसे seven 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 eight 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 इस तरह से नहीं, डिफरेंट जैसे six nine eight four nine three इस तरह से आप सिक्स डिजिट का आपने कोई भी अपनी मर्जी का पिन क्रिएट कर लेना है। उसके बाद उसी पिन को कंफर्म करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपने बायोमेट्रिक को इनेबल कर लेना है, जैसे आप फेस आईडी या फिर फिंगरप्रिंट आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ऑलरेडी है तो ऑटोमेटिक ये वही फिंगरप्रिंट इसमें ले लेगा। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस आएगा, you have successfully register for HSBC online banking. नीचे आपके डिवाइस का नेम भी आ जाएगा, जो भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे होंगे।
यहाँ पे हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है HSBC mobile banking app में। उसके बाद ऊपर आपको इंडिया दिख रहा होगा और यहाँ पे ग्रीटिंग ऑफ द डे जो भी है वो आपको दिख जाएगा, आपका नेम, और यहाँ पे दो ऑप्शन है, log in on with biometric, log on with PIN. तो आपको जिससे भी लॉग ऑन करना है तो आप उससे लॉग ऑन कर सकते हैं। अगर जनरेट सिक्योरिटी कोड, अगर आप सिक्योरिटी कोड जनरेट करना चाहते हैं तो नीचे सिक्योरिटी कोड जनरेट करने का ऑप्शन भी है। तो यहाँ पे मैं पिन से लॉग इन करूँगा तो लॉग ऑन विथ पिन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो आपने सिक्स डिजिट का पिन क्रिएट किया था वो पिन यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे हम successfully HSBC mobile banking app में लॉगिन हो चुके हैं। नीचे आपको चार ऑप्शन मिलते हैं। अकाउंट, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, आपका बैलेंस वगैरह शो होगा। और दूसरा ऑप्शन है इन्वेस्टमेंट, यहाँ से आपको इन्वेस्टमेंट वगैरह करना चाहते हैं उस चीज़ की नॉलेज इसमें आएगी और यहाँ से आप कर भी सकते हैं। और दूसरा है मूव मनी, तो यहाँ से आप पे एंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और चौथा है सपोर्ट, और ऊपर आपका लोगो दिख रहा है इन्वेस्टमेंट के बगल में, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना यूपीआई की सेटिंग वगैरह कर सकते हैं।
तो इसी प्रकार आप HSBC mobile banking app में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।